Hello friends, welcome to Noor ka Nazariya. और देखिए, आज मैं हाजिर हूँ आपके सामने एक थाली लेकर। अब आप सोच रहे हैं थाली है तो कुछ क्या करने जा रही हूँ। ऑफ कोर्स थाली है तो आज हम करेंगे अपने Organic vegetables की हार्वेस्टिंग, तो बने रहिएगा मेरे साथ। और हार्वेस्टिंग तो किसको पसंद नहीं होती, और घर की उगाई हुई सब्जियों की हार्वेस्टिंग करने की तो बात ही अलग है। तो आप लोग भी ज़रूर कुछ ना कुछ अपने घरों में लगाइए और उसका मज़ा लीजिए। और ये देखिए, फर्स्ट ये लगी हुई है Mooli, और इसका हेड क्राउन यानी कि पत्ते देखिए कितने अच्छे हेल्दी और लश ग्रीन हैं एकदम, और बहुत क्रंची भी। और नीचे ये देखिए Mooli बिल्कुल मैच्योर है। जब Mooli इस तरह मिट्टी से बाहर निकलने लगे तो आप समझ लिए कि अब ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो ये देखिए मेरी Mooli बिल्कुल तैयार है। आज हम इसकी हार्वेस्ट कर लेंगे और इसको यूज़ करेंगे आज खाने में। तो बस आप लोग भी इसी तरह से देखिए, मैंने ये पॉट में लगाई हुई है तो आप लोग भी पॉट में इसको ग्रो कर सकते हैं। बहुत से लोग सोचते हैं हम लोग पॉट में नहीं ग्रो कर सकते, कर सकते हैं, बस आपको करना आना चाहिए कि किस तरह से ग्रो करी जाए और कौन सी खाद यूज़ करी जाए, कितने दिनों बाद यूज़ करी जाए, सब कुछ हो सकता है पॉट में। तो मेरी Mooli देखिए कितनी मोटी भी है, ऐसा नहीं है कि बहुत पतली सी। और मेरी मिट्टी भी देखिए कितनी पोरस है, कितने आसानी से ये देखिए निकल गई। वाह! और हमें तो रिज़ल्ट्स भी बहुत अच्छा मिला। अभी अगर ये थोड़ा गहरा पॉट होता तो शायद और बढ़ती नीचे से, पर इट्स गुड। मैं तो बहुत खुश हूँ इससे, कितनी अच्छी हार्वेस्टिंग और इसके पत्ते कितने हेल्दी हैं। आप देखिए इसमें किसी भी प्रकार के कीड़े ईड़े नहीं लगे और ना ही मैंने किसी कीटनाशक का यूज़ किया है। और मेरी मिट्टी भी एकदम पोरस थी, जिससे कि ये देखिए कितने आसानी से निकल आई। तो इस तरह से आप लोग ज़रूर एक बार इस तरह की सब्जियों को अपने घर में पॉट में लगा कर देखें, इसका मज़ा ही आपको अलग आएगा। तो देखिए ये मैंने अपनी थाली में रख ली है और अब चलते हैं अपनी दूसरी वेजिटेबल हार्वेस्टिंग की तरफ। तो देखते हैं आज हमारी दूसरी कौन सी वेजीज है जो हम हार्वेस्ट करने वाले हैं। तो बस बने रहिए और चलिए मेरे साथ, तो करते हैं दूसरी वेजीज की हार्वेस्ट। मुझे तो बस यही देखने में बहुत अच्छा लग रहा है कि इसके पत्ते कितने अच्छे हेल्दी और लश ग्रीन हैं। तो खैर अब इस चीज़ की तो खुशी ही अलग होती है।
और ये देखिए, ये लगी हुई है मेरी पालक एक कंटेनर में। तो इसके पत्ते आप देखिए कितने बड़े-बड़े हो गए हैं साइज़ में। और इसको मैं तोड़ चुकी हूँ एक दो बार पहले भी, और इसका मैंने वीडियो भी आपके साथ पहले शेयर कर दिया है हार्वेस्टिंग का, क्योंकि इससे पहले भी मैंने एक वीडियो शेयर किया है हार्वेस्टिंग का, तो आप प्लीज़ आप उसको ज़रूर देखिए। उसका जो लिंक होगा वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ से जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। तो देखिए अब हम ये लगी हुई है हमारी और Mooli, इसका भी मैंने वीडियो शेयर किया था, इसका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। वो जितनी साइज़ की ये Mooli के पत्ते लगभग उतने ही मेरे आजकल ये पालक के पत्ते हो रहे हैं बड़े-बड़े। तो बस इसको हाथ से धीरे-धीरे तोड़ लेंगे, और नहीं तो आप इसमें कैंची की भी मदद ले सकते हैं। और ये देखिए सीड फॉर्मेशन होने लगा है, यानी कि पालक पे सीड बनने लगे हैं। तो बस इसको अब हम छोड़ देंगे सीड हार्वे सीड बनने के लिए, और फिर सीड की हार्वेस्टिंग कर लेंगे और फिर सीड ग्रो करेंगे तो वही प्रोसेस होगा। तो यही तो फ़ायदा है नेचर का कि ये एक साइकिल चलता ही रहता है। तो जितने भी अच्छे हमारे बड़े-बड़े से पत्ते हैं सब हाथ से हार्वेस्ट कर लेंगे और बस अपनी जो थाली थी उसमें रखते जाएंगे। तो ये तो आसानी से भी बहुत ग्रो हो जाती हैं Patteddar sabjiyan, और सर्दियों में तो Patteddar sabjiyan सभी लोग लगाते हैं। तो आप भी कोशिश करिए, थोड़े-थोड़े ही सही, लेकिन कहीं से तो शुरुआत करिए। ये देखिए कितनी अच्छी और थाली हमारी भर रही है पालक के फ्रेश पत्तों से। देखिए दो ही चीज़ों ने काफ़ी कुछ कवर कर लिया और इसमें रखी हुई हर एक चीज़ एडिबल है और बिल्कुल प्योर हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक। और अब चलते हैं और एक पॉट की तरफ। ये देखिए इसमें लगा हुआ है Soya, इसको कट्टा कह लें या बोरी कह लें, हमारे इधर तो इसको बोरी ही कहते हैं। और जो Soya होता है ये पाँच से छः इंच के पॉट में बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है। इसको बहुत ज़्यादा डीप पॉट नहीं चाहिए होते पत्तेदार सब्जियों को। हाँ, एक बात और बता दूं, बहुत से लोग समझते हैं कि सौंफ Soya होती है। सौंफ Soya नहीं होती है, Soya के बिल्कुल सीड अलग होते हैं। हाँ, सौंफ ज़ीरा या Soya की सोए के सीड्स जो होते हैं वो सौंफ या ज़ीरे की तरह दिखते ज़रूर हैं, पर इसकी जो खुशबू होती है बिल्कुल डिफरेंट होती है सौंफ से और बहुत फ्रेश होती है। और ये यूज़ किया जाता है सर्दियों में मेथी के साथ, पालक के साथ, या सिंगल यूज़ भी करते हैं बहुत सारे लोग इसी की सब्ज़ी बनाते हैं और इसका अरोमा बहुत अच्छा होता है। तो देख लीजिए हमने ये भी हार्वेस्ट कर ली। तो एक साइड में हम थाली में इसको भी जगह रख देते हैं क्योंकि हम इसका यूज़ करेंगे Palak के साथ। और Palak के साथ इसका अरोमा बहुत अच्छा हो जाता है। और ये देखिए एक वेस्ट बा, बास्केट में मेरा पुदीने के पत्ते लगे हुए जो बहुत फ्रेश हैं। पर इसकी हार्वेस्टिंग फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि सर्दियों में पकौड़ों के साथ चटनी तो चाहिए ही होती है, तो जब यूज़ करूँगी तो आपके साथ इसका वीडियो भी हार्वेस्ट कर दूँगी। और ये देखिए, ये है Soya और Palak दोनों ही मिक्स कर कर लगाई हुई थी। इससे पहले जो हार्वेस्ट करा वो सेपरेट सेपरेट लगाया हुआ था, पर ये देखिए ये दोनों एक साथ लगाई हुई हैं। इससे भी हार्वेस्टिंग का वीडियो मैं शेयर कर चुकी हूँ। ये मेरा सेकंड टाइम है जो मैं इससे हार्वेस्ट कर रही हूँ। तो बस धीरे धीरे इस तरह हाथ की सहायता से हम इसको पूरा निकाल लेंगे। अगर आप चाहें तो इसके लिए किसी भी कैंची की मदद से थोड़ा जल्दी हो जाएगा, पर यकीन मानिए हाथ से तोड़ने में जो मज़ा है वो कैंची से नहीं। तो आप भी इसी तरह मेरे साथ बने रहिए और मेरी वीडियो देखते रहिए और उनसे इंस्पिरेशन लेकर आप अपने घर में कुछ पॉट रख के भी गार्डनिंग करेंगे तो मुझे लगेगा कि मेरी मेहनत सफल हो गई कि दो चार लोगों ने भी उसमें से गार्डनिंग कर ली। और साइड में आप देख रहे होंगे कोलियस लीफ। अब गार्डनर हैं तो एक्सपेरिमेंट तो चलता ही रहता है, अगर सक्सेस हुआ तो वो आपके साथ शेयर भी कर दूँगी इन, क्योंकि मैंने कोलियस की कुछ लीफ साइड साइड में लगा दी हैं। तो इसका वीडियो तो फिर मैं आगे लाऊंगी अगर सक्सेसफुल रहा ये मेरा एक्सपेरिमेंट। तो ये देखिए, और ये हमारी पूरी थाली भर चुकी है। तो देखिए कितनी सारी वेजीज हमने हार्वेस्ट की। इसमें Mooli भी है, Mooli के पत्ते भी हैं, Palak भी है, Soya भी, और हमारी थाली पूरी फिल हो गई। और हंड्रेड परसेंट Organic vegetables है विदाउट किसी भी पेस्टिसाइड्स के। तो इसमें से एक एक लीफ एडिबल है, यानी कि खाने योग्य, आप कुछ भी इसमें से खा सकते हैं। Mooli के पत्तों की भी सब्ज़ी बनती है, Mooli का भी यूज़ होता है। Palak Soya को आप दाल के साथ, आलू के साथ या पकौड़ों में कैसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरा ये वीडियो बहुत पसंद आएगा। अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो ज़रूर से आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। Thank you.